चलिए जी स्टार्ट करते हैं फिर किट वाले क्वेश्चंस ठीक है? सबसे पहले हम Kaplan Kit को देखेंगे और उसके बाद हम बीपीपी किट को देखेंगे। कुछ क्वेश्चंस मैं इंशाल्लाह आपसे भी करवाऊंगा क्योंकि टॉपिक आपने ऑलरेडी थोड़ा बहुत समझा हुआ है। हम जिस तरह क्वेश्चंस करेंगे आपको थोड़ा मजीद भी चीज़ें क्लियर आएंगी, ठीक है? अब ये जो मैंने अभी ओपन की हुई है Kaplan Kit है।
जी सर।
अब मैं आपको एक ज़रा इस, इसमें एक चीज़ बताता चलूँ, इसमें आपने एक चीज़ से कंफ्यूज नहीं होना, यहाँ मैं बता देता हूँ। ये देखें जो कंटेंट्स लिखे हुए हैं ना, जो आपके पास, एक सेकेंड, अच्छा ये देखें यहाँ पे आपके पास क्वेश्चन नंबर्स हैं सारे।
जी।
अब ये जो आप देख रहे हैं ना ऑब्जेक्टिव टेस्ट क्वेश्चन, ये किट वालों ने ऐसी इसमें डाले हुए हैं क्योंकि इसका कोई काम है नहीं। ओटीक्यू कभी FA-1 में नहीं आते, सिर्फ एमसीक्यूज ही आपको टेस्ट होते हैं। तो ये बेसिकली क्या हो रहा है, ये उनके लिए जो कि मेडिकल बैकग्राउंड से आए हों, प्री इंजीनियरिंग, बहुत मतलब डिटेल में चीज़ें रिवाइज करनी चाहते हो, लेकिन उसकी कोई ज़रूरत नहीं होती क्योंकि सिलेबस का कोर्स ही ऐसा डिज़ाइंड है कि वो हर किसी को सूट कर जाता है, ठीक है। अब बेसिकली जो हमारी चीज़ है ना वो ये है कवर करने वाली, तो आपने ओ टी क्यूज़ को इग्नोर कर देना है, ठीक है।
बिल्कुल।
इस हिसाब से हमारी किट और भी छोटी हो जाती है क्योंकि शुरू वाली जो चीज़ें हम कर नहीं रहे, तो एम सी क्यूज़ जो हमने करने हैं वो ये वाले करने हैं, ठीक है।
जी।
और आप देख सकते हैं कोई ज़्यादा नंबर नहीं है, डिवाइडेड वेल डिवाइडेड है इसके अंदर।
ओके सर।
तो कोशिश यही होगी हमारी कि इसको जितना अर्ली पॉसिबल हुआ उसको हम ख़त्म करेंगे, ठीक है। तो ये दो आज हम कर रहे होंगे, बिजनेस ट्रांजैक्शन एंड डॉक्यूमेंटेशन पहला वाला, और ये सेकंड वाला Double entry book keeping, क्योंकि यही पहले दो आपके जो लेक्चर्स थे वो इन दोनों को कवर करते हैं, ठीक है।
जी। जी। ओ ओके सर, श्योर।
ओके एक सेकंड, चलिए क्वेश्चन वन से फिर शुरू करते हैं और सबसे पहले बेसिक Double Entry देखेंगे हम, सही है। ओके, अब सबसे पहले क्वेश्चंस हैं आपके डॉक्यूमेंटेशन पे। बेसिकली जो LECTURE 2 था, चैप्टर 2, उसके उन्होंने I don't know why पहले सवाल डाले में, बट चलें इसको करते हैं, देखते हैं ये क्या चीज़ टेस्ट करते हैं।
जी सर।
सबसे पहले हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1, ठीक है। Which of the following transaction is likely to occur on a daily basis in large business organization, ठीक है। अब मैं अज्यूम ये कर रहा हूँ कि आपने दोनों अच्छी तरह समझे में लेक्चर्स, ठीक है। अगर आगे जाके फ्यूचर में कोई भी आपको उनमें इशू आता है तो मैं आपको उसमें भी इंशाल्लाह क्लियर कर दूंगा, कोई इशू नहीं, ठीक है। अब इसी इंफॉर्मेशन को हमने यूज़ करना है। ये तो आपको चीज़ पता है ऑलरेडी कि आपने रिक्वायरमेंट बहुत गौर से पढ़नी होती है, ठीक है। अच्छा एक और चीज़ भी मुझे बताएं, आपने FA-1 आप फर्स्ट टाइम पढ़े या पहले आपने पढ़ा हुआ है कहीं से?
हाँ सर, पढ़ा हुआ है, कॉलेज में पढ़ाया है, लेकिन कॉन्सेप्ट सही तरह से क्लियर नहीं।
अच्छा सही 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 सही, ठीक है। फिर तो आपके लिए समझना और भी आसान होएगा। और चलिए बहुत अच्छी बात है, आपने चीज़ें पहले एक दफ़ा कवर अप की हुई हैं, तो बेसिकली एक तरह से आपकी रिवीजन ही हो जाएगी सारी, ये सारे टॉपिक्स भी क्लियर हो जाएंगे, कॉन्सेप्ट भी इंशाल्लाह क्लियर हो जाएंगे।
जी। जी। बिल्कुल।
अब रिक्वायरमेंट बहुत गौर से आपने देखनी है। Which of the following transaction is likely to occur on daily basis in large business organization. एक लार्ज कंपनी में, बड़ी कंपनी में कौन सी ऐसी ट्रांजैक्शन है, कौन सी ऐसी खर्चे हैं जो कि डेली बेसिस पे, रोज़मर्रा बेसिस पे होते हैं, ठीक है, वो हमने आइडेंटिफाई करने हैं। ओके, अब चार ऑप्शंस दिए हुए हैं यहाँ पे।
जी।
एक है क्रेडिट सेल, ए, एक एक को मैं आपको लॉजिकली समझाऊंगा, ठीक है, क्योंकि ऐसा कुछ नहीं होता कि इसका राइट आंसर ये है या वो है।
तो मैं आपको लॉजिकली समझाऊंगा कि सही आंसर आप कैसे ढूंढते हैं जब आपको पूरी तरह अंडरस्टैंडिंग ना भी हो उस टॉपिक की, सही है। अब पहले मैं बी, सी और डी एक्सप्लेन करता हूँ। पे रोल, पे रोल बेसिकली होता है जब स्टाफ की सैलरीज हम देते हैं, ठीक है, सैलरी देना, वेजेस देना, तनख्वाह जो हम देते हैं उसको पे रोल कहते हैं। इसका अलग से चैप्टर भी है, एम ए वन में भी, FA-1 में भी। तो सैलरीज तो आप देखें डेली तो नहीं दी जाती, सैलरीज तो महीने के एंड पे दी जाती हैं, कुछ बिजनेसेस हफ्ते के एंड पे दे देते हैं, ठीक है, वीकली देते हैं, लेकिन डेली बहुत मुश्किल है, राइट। तो मैं ये नहीं कह सकता कि डेली बेसिस पे होती है, तो ये रॉन्ग है, सही है। अब सी देखते हैं, परचेज ऑफ इक्विपमेंट, कोई बड़ी इक्विपमेंट आपने बाय किया, कोई बड़ी गाड़ी बाय की, मशीनरी बाय की, वो तो रोज़मर्रा बेसिस पे तो नहीं होती, राइट, वो तो सालों बाद जाके होती है, चार साल बाद, पाँच साल बाद, सही है। इसका मतलब ये भी डेली बेसिस पे मुश्किल ही है कि वो, ठीक है, नामुमकिन है बेसिकली।
बिल्कुल।
फिर पेमेंट ऑफ सप्लायर, देखें अब पेमेंट ऑफ सप्लायर जो है ना, वो भी बिजनेसेस क्या करते हैं कि रोज़ तो नहीं पे कर रहे होते सप्लायर को, एक मखसूस दिन उन्होंने रखा होता है। जैसे लेट से कि हर महीने की पंद्रह तारीख को पे करें, हर महीने की बीस तारीख को पे करें, या फिर महीने में एक दफ़ा पे करें। तो पेमेंट ऑफ सप्लायर भी रोज़ रोज़ नहीं होती, एक क्रेडिट भी आपने देखा होगा, ये भी आपने जब पहले कोर्स पढ़ा था और पहले डे वन वाले लेक्चर में भी, कि ट्रांजैक्शंस दो टाइप की होती हैं, कैश भी और क्रेडिट भी।
जी सर, बिल्कुल।
मतलब कि उधार पे ज़्यादा ट्रांजैक्शन होती हैं, कैश पे बहुत कम होती हैं बिजनेस वर्ल्ड में, ठीक है। तो उधार वाली ट्रांजैक्शंस का एक दिन सेट किया जाता है, एक मखसूस दिन पे, फिफ्टीन तारीख को, ट्वेंटी तारीख को, तो महीने में एक ही दफ़ा होती है, ठीक है। तो तीनों ऑप्शंस हमारे यहाँ पे गलत है, सिर्फ सही वाली कौन सी है, ऑप्शन ए क्रेडिट सेल, क्योंकि क्रेडिट सेल एक वाहिद चीज़ है जो कि रोज़मर्रा बेसिस पे हो रही होती है, रोज़ बरोज़ होती है।
बिल्कुल।
आप एक बड़े बिजनेस को देखें, ठीक है, एक बिजनेस जायंट को आप देखें, आप गाड़ियों की एग्जांपल ले लें, टोयोटा, होंडा, कोई भी गाड़ी ले लें, उनकी रोज़ बरोज़, ये लोगों को इसका इल्म नहीं होगा, लोग तो ये कहते होंगे कि गाड़ियों के बिजनेसेस डूब रहे हैं, लेकिन उनके लिए काम ठीक ठाक अच्छा खासा चल रहा है, ठीक है, क्योंकि उनकी रोज़ जो है वो एटलीस्ट थाउजेंड्स में गाड़ियाँ बिकती होंगी रोज़ बरोज़ डेली, ठीक है।
बिल्कुल।
तो हर बड़े बिजनेस की सेल जो होती है, क्रेडिट क्रेडिट सेल जो होती है स्पेसिफिकली, वो रोज़ मर्रा बेसिस पे काफ़ी ज़्यादा तादाद में होती है, ठीक है।
बिल्कुल।
ए ऑप्शन इसका करेक्ट है, क्रेडिट सेल, ओके। अब टू देखते हैं नेक्स्ट वाला, which of the following comprises small cash transaction. कौन सी ऐसी इनमें से चार में से कौन सी ऐसी चीज़ है जो कि कैश ट्रांजैक्शन और छोटी है। दो कीवर्ड्स हैं यहाँ पे, स्मॉल और कैश, ठीक है। अब ट्रांजैक्शन आपको पता है दो टाइप की होती हैं, क्रेडिट भी कैश भी, यहाँ पे हमने कैश की बात करनी है, ठीक है। अब payment to service provider, service provider का बेसिकली मतलब है कि लेट से मैंने किसी से सर्विस ले ली अकाउंटेंसी की, ठीक है, मैं अपना बिजनेस चला रहा हूँ और मैंने एक अकाउंटेंट हायर कर लिया फॉर एग्जांपल। ऑब्वियसली मैं करूँगा तो नहीं क्योंकि ऑब्वियसली हम अकाउंटिंग क्वालिफिकेशन में, लेकिन लेट से कोई इंजीनियर है, डॉक्टर है, उसने अपने क्लिनिक के लिए या फिर अपनी जगह के लिए अकाउंटेंट रखना है, तो वो उसको सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं और अकाउंटेंट्स तो हज़ारों लाखों में चार्ज करते हैं, ठीक है। तो क्या ये स्मॉल ट्रांजैक्शन है? नहीं, स्मॉल तो नहीं है बिल्कुल भी, लार्ज ट्रांजैक्शन है, तो इसका ये आंसर नहीं हो सकता, ठीक है। पेटी कैश, इस पे मैं थोड़ी देर में आता हूँ क्योंकि मोस्ट प्रॉब्ली यही इसका सही आंसर है।
अब परचेज ऑफ इन्वेंट्री, आपने कोई स्टॉक परचेज करना है, इन्वेंट्री क्या होती है, स्टॉक होती है जो आप गोदाम में रखते हैं कस्टमर को बेचने के लिए।
बिल्कुल।
तो इन्वेंट्री भी काफ़ी बड़ी तादाद में होती है, वो भी हज़ारों लाखों में जो है वो परचेज होती है, और वो भी कैश पे नहीं होती, ज़्यादातर क्रेडिट टर्म्स पे ही होती है, ठीक है।
जी
तो ये भी इसका आंसर नहीं हो सकता, मुश्किल ही है। फिर रिसीट फ्रॉम सेल, जो हमें क्रेडिट कस्टमर जो हमें पेमेंट करते हैं, आपने डे वन पे देखा होगा रिसीवेबल जो होते हैं, ठीक है, तो वो भी कोई छोटी अमाउंट्स नहीं होती, हज़ारों लाखों में वो भी होती हैं, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक है।
जी जी।
तो डी ऑप्शन भी नहीं इसका हो सकता। तो सिर्फ हमारे पास क्या ऑप्शन बची, ऑप्शन बी, यही सही है।
बिल्कुल।
अब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, इसका एक पूरा टॉपिक है FA-1 के अंदर और इसका नाम है पेटी कैश। पेटी कैश क्या होता है, बेसिकली स्मॉल एक्सपेंसेस होते हैं, ठीक है, और स्मॉल एक्सपेंसेस किस लिए रखे जाते हैं, छोटे मोटे एम्प्लॉय एक्सपेंसेस के लिए। जैसे लेट से कोई पुराना दोस्त आपका ऑफिस में आ गया, ठीक है, आपने उसको चाय पिला दी, कॉफ़ी पिला दी, बिस्किट खिला दिए, ठीक है।
हम्म,
अ, कोई एम्प्लॉय की गाड़ी ख़राब हो गई तो उसको बस लेनी पड़ी, ट्रेन लेनी पड़ी, टैक्सी लेनी पड़ी, तो वो छोटे मोटे जो एक्सपेंसेस होते हैं जो चंद सौ के या चंद हज़ार के होते हैं, वो पेटी कैश से हम पूरे कर सकते हैं। किसी क्लीनिंग वाले को आपने सैलरी देनी थी, ठीक है, इमरजेंसी में कोई चीज़ टूट गई वो सही करानी, ये सारी चीज़ पेटी कैश के अंदर आती है, ये स्मॉल एक्सपेंस में क्लासीफाई होता है, ठीक है, सही है।
जी सर।
ओके, अब थ्री देखते हैं, question three, what is the purpose of credit note. ठीक है, अभी बेसिकली ये जो है ना टॉपिक क्रेडिट नोट, ये ज़रा मैं चेक करता हूँ कि इन्होंने पहले क्यों डाल दिया ये, क्योंकि क्रेडिट नोट चैप्टर सिक्स के बाद जाके आते हैं।
वो चैप्टर चैप्टर सिक्स में आता है जी सर।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली, ठीक है, इसको अभी छोड़ें क्योंकि अगर मैं आपको अभी आप कंफ्यूज हो जाएंगे, चैप्टर सिक्स पे जंप नहीं कर सकते हम डायरेक्टली, ठीक है, इसको अभी छोड़ दें, ये हम बाद में देख लेंगे। अब फोर्थ पे चलते हैं। Which of the following is not an internal document for purchases, कौन सी ऐसी डॉक्यूमेंट नहीं है?
सर अगर आप एक्सप्लेन सर अगर आप एक्सप्लेन भी करें मुझे समझ आएगी इंशाल्लाह, क्योंकि मैंने इतना पढ़ा हुआ
जी जी, आ, क्या चीज़ फिर से बताएं?
है। क्वेश्चन नंबर थ्री अगर आप एक्सप्लेन करें कोई मसला नहीं सर।
अच्छा अच्छा, मैं मैं करता हूँ, नो इशू नो इशू, कोई प्रॉब्लम नहीं।
जी।
देखें बेसिकली क्रेडिट नोट जो है आपने पहले भी देखा होगा, आ, मैं आपको एक स्केच से बना देता हूँ। बेसिकली दो डॉक्यूमेंट्स होती हैं हमारी, एक होती है डेबिट नोट, ठीक है, और उसी के जवाब जो होता है वो होता है क्रेडिट नोट में, ठीक है। डेबिट नोट एक सवाल होता है, क्रेडिट नोट एक जवाब होता है, आप इसको इस तरह समझ सकते हैं, ठीक है। अब सवाल कौन पूछता है, यहाँ पे मैं उर्दू में लिख देता हूँ, ये होता है सवाल। ये सवाल कौन पूछता है, कस्टमर पूछता है, किसे, सप्लायर से, ठीक है। और ये सवाल क्या होता है, सवाल ये होता है कि सप्लायर साहब आपने हमें गलत सामान सेंड कर दिया है, या फिर ट्रांसपोर्टेशन के दौरान ये टूट गया है, या गलत कलर आ गया, गलत साइज आ गया, तो काइंडली ये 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 सामान है, ये ये यूनिट्स हैं, हो सकता है सारे ना हो, कुछ सेवेंटी परसेंट सिक्सटी परसेंट सामान हो, ये आप वापस ले लें। तो एक डेबिट नोट होता है, एक डॉक्यूमेंट होता है, ठीक है। अब इसके जवाब में सप्लायर क्या कहेगा, या तो सप्लायर एक्सेप्ट करेगा या फिर डिनाई कर देगा।
ठीक है? मोस्ट केसेस में एक्सेप्ट कर लेते हैं।
जी।
तो सप्लायर जो रिटर्न है बेसिकली वो आपकी एक्सेप्ट करता है। ये टॉपिक रिटर्न से है, ठीक है? परचेज रिटर्न में सेल रिटर्न में भी ये दोनों टॉपिक उसमें आते हैं, सही है?
जी।
तो जवाब सप्लायर देगा और एक्सेप्ट भी कर सकता है, डिनाई भी कर सकता है। और एक्सेप्ट करने का ये मतलब है कि देखें हमने जो एंट्री बनाई होगी वो क्या होगी, जो क्रेडिट्स लेट से क्रेडिट परचेज की अगर होती है तो हम पेबल को बढ़ाते हैं, सॉरी परचेज को बढ़ाते हैं, डेबिट परचेज, और क्रेडिट हम करते हैं पेबल, क्योंकि पेबल एक लाइबिलिटी होती है, राइट। तो ये एंट्री होती है।
हाँ।
अब अगर सप्लायर ने कुछ सामान वापस ले लिया तो हम क्या करेंगे, हम करेंगे क्रेडिट परचेज रिटर्न, क्योंकि परचेज डेबिट पे आ रही थी ना, क्रेडिट परचेज रिटर्न करेंगे और डेबिट को हम नीचे कर देंगे, रिड्यूस कर देंगे, क्योंकि डेबिट लाइबिलिटी, पेबल लाइबिलिटी है तो क्रेडिट पे इंक्रीज होती है, डेबिट पे डिक्रीज होती है।
जी।
ये डे वन पे मैंने समझाई हुई ये चीज़ें, ठीक है।
जी।
तो अब देखते हैं what is purpose of credit note. It acknowledges purchase on credit, नहीं ये गलत है। It is a reference from agency detailing the credit worthiness, नहीं ये तो कोई और कॉन्सेप्ट है। It is issued when deposit is paid on goods, इसको रेमिटेंस एडवाइस कहते हैं, ये भी आगे जाके आएगी।
जी।
It is issued to cancel all or part of sale invoice, yes correct, क्योंकि जब हम सेल करते हैं, अब सप्लायर के एंड से देखें, जब हम सेल करेंगे तो to cancel a part or whole of, इसका ये मतलब है कि हम कोई चीज़ रिटर्न हम मिल रहा है कस्टमर की तरफ से, ठीक है।
बिल्कुल।
तो इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, ओके सही है।
बिल्कुल। ओके।
अच्छा अब फोर पे आते हैं।
ओके सर।
Which of the following is not an internal document for purchases, ऐसी कौन सी डॉक्यूमेंट इंटरनल डॉक्यूमेंट नहीं है किसी चीज़ के लिए, परचेज के लिए, ठीक है। अब सप्लायर लिस्ट, सप्लायर लिस्ट तो इंटरनल है ऑब्वियसली, आपने देखा भी होगा, मैंने बताया था ये चैप्टर टू में।
जी सर।
सप्लायर लिस्ट आप वैसे भी अगर आप देखें तो कस्टमर्स को या पब्लिक को नहीं बताया जाता कि हमारी कंपनी के कौन से सप्लायर हैं, वो चीज़ कॉन्फिडेंशियल रखी जाती है, अपने तक रखी जाती है, ठीक है।
बिल्कुल।
तो ये तो इंटरनल डॉक्यूमेंट है, लेकिन यहाँ पे बताना है not an internal, कौन सी इंटरनल नहीं है, ठीक है। अब डिलीवरी नोट, डिलीवरी नोट जो है बेसिकली ये मुझे लग रहा है इसका सही आंसर है फॉर परचेज है ना।
एक्सटर्नल बताना। जी।
बेसिकली डिलीवरी नोट भी आपने समझा था, होता ये है कि फॉर एग्जांपल आपको कोई बाहर पार्सल देने आता है, कोई लेटर वाला आता है, तो आपसे साइन मांगता है ना, राइट, और वो साइन जाता है किस लिए, उसका मकसद ये होता है कि सेंडर को बताना कि हमने सही बंदे को इस एविडेंस के साथ लेटर या पार्सल डिलीवर कर दिया, ठीक है।
जी। जी।
तो डिलीवरी नोट हम हमारा नहीं होता, वो हमें सिर्फ पार्सल या लेटर देता है, वो पेपर वो खुद ले जाता है डिलीवरी नोट, राइट। तो ये इसका सही लग रहा है मुझे, बाकी भी देख लेते हैं। गुड्स रिसीव नोट क्या होता है, ये तो इंटरनल होता है, ये आपने देखा था, क्योंकि ये तब बनता है जब गुड्स हमें मिल जाते हैं, फैक्ट्री में आ जाता है उनका ट्रक, तो एक बंदा होता है जो रिकॉर्ड कर रहा होता है कि कौन कौन से गुड्स मिले हैं, ताकि बाद में ये मसला ना बने कि ये गुड तो आए ही नहीं, ये गुड आए ही नहीं, सही।
जी।
ये भी इंटरनल होती है, हम अपने तक ही रखते हैं। परचेज ऑर्डर, परचेज ऑर्डर जो है ये भी हम बेसिकली खुद बनाते हैं, सही है। तो परचेज ऑर्डर क्या होता है कि हम लोग जनरेट करते हैं अगर हम परचेज कर रहे हैं तो उसके लिए सप्लायर के लिए क्या कहलाएगा, सेल्स ऑर्डर कहलाएगा।
जी। जी।
ठीक है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन I think यहाँ पे ऑप्शन बी बनेगा, क्योंकि डिलीवरी नोट बाहर से ही आता है और बाहर ही जाता है, हमारे पास नहीं आता।
जी।
ठीक है जी? अच्छा एक सेकंड में। अच्छा जी, अब रेमिटेंस एडवाइस ये भी यहीं पे देख लेते हैं। बेसिकली ये भी शायद मैंने समझाया था बट एक दफ़ा फिर से मैं बता देता हूँ।
जी।
रेमिटेंस एडवाइस क्या होती है इसको भी समझ लेते हैं। अब ये जो है, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है, छोटी सी चीज़ है, दो तीन मिनट की। देखिए रेमिटेंस एडवाइस हमें नाम से ही चीज़ पता चल रही है कि ऐसी कोई एडवाइस एडवाइस का मतलब होता है कम्युनिकेशन बातचीत करना, ठीक है? रेमिटेंस का मतलब मतलब होता है पैसे भेजना, सही है? तो रेमिटेंस एडवाइस क्या होती है कि जो भी सप्लायर जो है फॉर एग्जांपल मैं एक सप्लायर है मेरा एबीसी कंपनी लेट से तो उससे मैं रेगुलर सामान परचेज करता हूँ, ठीक है? फॉर एग्जांपल तो उसमें ये होता है कि अब वो एबीसी कंपनी सप्लायर बहुत बिजी सप्लायर है, क्योंकि वो ऐसी प्रोडक्ट को मैनेज करे जो कि और कोई नहीं कर सकता और उस मार्केट में है ही नहीं जो उस चीज़ में डील करे, सही है लेट से। तो ऑब्वियसली बहुत बिजी होएगा, उसको ऑर्डर्स आते होंगे और वो छोटी छोटी चीज़ों पे ध्यान नहीं देता होगा कि पेमेंट आ गया ये वो, उसके लिए तो बहुत छोटी चीज़ है, राइट? ऑर्डर्स उसको प्रोसेस करते होंगे। तो रेमिटेंस एडवाइस क्या होती है कि मैं कस्टमर हूँ ना, मैं जब भी उसको पेमेंट भेजूंगा, क्योंकि मैं उसे उधार पे सामान खरीद रहा हूँ, ठीक है, तो मैं जब भी उससे पेमेंट भेजूंगा उस गुड्स की, तो उसके साथ मैं एक नोट भेज दूंगा, कागज़ पे प्रिंट होगा बहुत बड़ा बड़ा, कि इन इन आइटम्स के लिए मैंने आपको पे कर दिया और ये ये भी रहते हैं, ठीक है। तो एक मेरी जानिब से सप्लायर को एक कम्युनिकेशन होएगी, एक एडवाइस होएगी कि इन इन गुड्स की, इन इन सर्विसेज की रेमिटेंस आपको मिल गई है, ये अटैच हो गई, या तो मैं उसको चेक उसमें लगा दूंगा या फिर कैश उसमें लपेट के उसको एनवेलप में भेज दूंगा, ठीक है। तो बेसिकली होता क्या है कि ये शो करता है कि items now being paid for, paper पे ये लिखा होता है कि आइटम्स अभी हम किन किन आइटम्स के लिए पेमेंट कर रहे हैं, ताकि सप्लायर ये ना कहे कि हमें आपकी पेमेंट का पता नहीं चला, आप काइंडली फिर से पेमेंट करें, हमारे रिकॉर्ड में आई नहीं, तो ऑब्वियसली हमारे भी पैसे उसमें ज़ाया होंगे, सप्लायर से भी रिलेशन उसमें बहुत ख़राब होंगे ऑब्वियसली, ठीक है। तो हम कम्युनिकेशन कर देते हैं ताकि अगर सप्लायर बाद में ये भी कहे कि हमें पेमेंट नहीं मिली, तो हम उससे ये कहेंगे आप ज़रा रेमिटेंस एडवाइस निकालें, ठीक है। तो फिर वो कहेगा अच्छा यस ये हमें मिल गई है पेमेंट, ठीक है।
जी।
तो अब देखते हैं to indicate items now paid, yes ये इसका सही है। बाकी भी देख लेते हैं, टू आइडेंटिफाइड गुड रिसीव, ये जी आर एन है इसका, गुड रिसीव नोट, ठीक है।
जी आर एन जी सर।
टू एडवाइस रेमिटेंस रिसीव्ड, इसका कोई भी नहीं है, ठीक है, ये गलत है। For notification of good dispatch, ये जी डी एन है, गुड डिस्पैच नोट, ठीक है, तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पे।
गुड
ठीक है जी।
ओके सर
अब what is purpose of purchase invoice, ये भी देख लेते हैं। अ, चार यहाँ पे लिखे हुए देखते हैं। To claim back the sales tax, yes बिल्कुल, क्योंकि हम आगे जाके सेल्स टैक्स वाला टॉपिक की भी करेंगे। अ, उसमें ये है कि दो टाइप के टैक्सेस होते हैं हमारे, इनपुट टैक्स, आउटपुट टैक्स। तो परचेज में जो है बेसिकली आपको शायद ये बात पता हो कि सेल्स में तो बिजनेस पे करते हैं ना, जैसे सेल फॉर एग्जांपल मैं कोई चीज़ बेच रहा हूँ, मुझे कस्टमर जो पेमेंट करेगा वो विद टैक्स करेगा, वो टैक्स वाली अमाउंट मेरी जेब में नहीं जाएगी, प्रोडक्ट प्राइस की यस वो मेरी जेब में जाएगी, लेकिन टैक्स मैं डायरेक्टली गवर्नमेंट को दे दूंगा, तो वो तो सेल का होता है।
जी सर। बिल्कुल।
लेकिन परचेज का क्या होता है कि मैं अगर कोई चीज़ परचेज कर रहा हूँ और मैं टैक्स रजिस्टर्ड हूँ, तो मुझे उस परचेज का जो टैक्स मैंने खर्च किया वो रिक्लेम हो जाएगा, वो वापस रिफंड मिल जाएगा। ठीक है, तो उसके लिए परचेज इनवॉइस चाहिए होती है, क्योंकि जब आप जाएंगे टैक्स अथॉरिटी वाले के पास, वो कहेंगे इसका सबूत क्या है, इसका एविडेंस क्या है, तो आपको इनवॉइस दिखानी पड़ेगी कि ये बिल है, ये रिसीट है इसकी।
बिल्कुल।
ठीक है, अच्छा उसके बाद to identify the goods bought, yes इसके लिए भी होता है कि गुड्स को जब हम बाय करते हैं तो आइडेंटिफाई करने के लिए कि कौन कौन सा सामान आपने खरीदा है यहाँ पे।
ओके।
ठीक है, फिर to record how much is owed to the supplier, yes इसके लिए भी करता है, क्योंकि जो हम पेबल्स बनाएंगे, डेबिट परचेज क्रेडिट पेबल करेंगे, वो भी परचेज इनवॉइस को ही दे के करेंगे, राइट, कि सप्लायर ने क्या चीज़ बेची है हमें और हमने क्या चीज़ खरीदी है और उसकी कितनी पेमेंट और कब देनी है। ठीक है, तो ये भी एंट्रीज के लिए रिकॉर्ड होगा।
ओके।
To record how much is owed from customer, नहीं ये तो गलत है, क्योंकि यहाँ पे तो परचेज की बात हो रही है, सेल की तो बात ही नहीं हो रही, हम तो कस्टमर यहाँ खुद हैं।
बिल्कुल।
ठीक है, तो इसका मतलब ये गलत है, कंफ्यूज करने के लिए दिया हुआ है। तो इसका सही ऑप्शन ए बनेगा, one two and three only, पहली तीन इसकी ऑप्शन करेक्ट है।
ओके सर।
ठीक है जी। अच्छा अब एक सेकंड है मुझे, वन, वन सेकंड।
जी।
चलें जी, इसके क्वेश्चन हम टेन तक करेंगे क्योंकि इसके टोटल क्वेश्चन सोलह हैं। ठीक है, फिर रिमेनिंग जो सिक्स हैं आपको ट्राई कीजिएगा इंशाल्लाह, जो भी इशू हुआ उसमें आप बता दीजिएगा, फिर हम आगे Double Entry वाले पे चलेंगे। ठीक है, ओके सेवन करते हैं।
ओके।
In the purchasing procedure which document will usually follow the goods receive note. ठीक है, अब आपने परचेजिंग साइकिल आपको याद है डे टू वाला जो LECTURE है, जो सेकंड LECTURE उसमें पढ़ी हुई है। ठीक है, तो परचेजिंग साइकिल में आप देखें गुड रिसीव नोट, यहाँ पे हमने चीज़ को समझना है हो क्या रहा है।
जी जी।
ठीक है, गुड रिसीव नोट कब बनता है, जब ट्रक जो है वो हमारे गोदाम में आ जाता है, फैक्ट्री में आ जाता है और सामान उतरने लगता है, फिर एक बंदा साइड पे खड़ा होता है, वो लिख रहा होता है कौन कौन से गुड्स एक्चुअली रिसीव हुए हैं। ठीक है, तो गुड रिसीव नोट के बाद क्या होता है, गुड रिसीव नोट के बाद देखते हैं क्या होता है। Delivery note I don't think so delivery note नहीं होता।
invoice invoice आती है।
इनवॉइस देखते हैं यस प्रॉब्ली यही आंसर हो इसका, ठीक है।
जी।
स्टेटमेंट स्टेटमेंट तो इनवॉइस के बाद आती है हमारे पास, ठीक है।
जी सर।
और एडवाइस नोट ऐसी कोई चीज़ नहीं है रेमिटेंस एडवाइस हमने पढ़ा है advice note I don't think कोई ऐसी चीज़ है, ठीक है। तो ये ऐसा आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, इसका ऑप्शन बी करेक्ट है इनवॉइस क्योंकि जब गुड रिसीव हो जाते हैं हमें, तब ट्रक वापस चला जाता है, ठीक है।
जी।
और सब जो सप्लायर साहब हैं हमें दस पंद्रह दिन बाद इनवॉइस भेजते हैं कि काइंडली हमें पेमेंट जल्दी से जल्दी कर दें, ठीक है। तो इनवॉइस इसका करेक्ट ऑप्शन है।
जी।
अब एट देखते हैं। Question eight Keith received a document from Cullen stationery supplies अब इससे जो कीथ है कस्टमर है, इसने इस बिज़नेस से कुछ खरीदा है, ठीक है। For eight reams of paper which they supplied three days ago इसने तीन दस्ते खरीदे पेपर के, ठीक है बड़े बड़े हो सकता है प्रिंटिंग में उसने यूज़ करने हो, और उन्होंने ये इसको डिलीवर कर दिए थे तीन दिन पहले, ठीक है।
जी।
तो how would Keith refer to this document ठीक है। अब हुआ क्या है कि कीथ को अभी एक डॉक्यूमेंट रिसीव हुआ है तीन दिन बाद, और वो किन चीज़ों का था जो कि उसको तीन दिन पहले मिल चुकी थी, ठीक है। तो एक गुड रिसीव नोट तो नहीं हो सकता, क्योंकि गुड रिसीव नोट तो उसी टाइम बनता है, राइट, ऐसे ही है। अब it is a receipt, most probably यही होगा, बाकी भी देखते हैं।
जी।
It is a purchase invoice, इसको भी देखते हैं। क्रेडिट नोट तो ये हो नहीं सकता, क्रेडिट नोट नहीं हो सकता है, ठीक है। क्रेडिट नोट का मतलब होता है रिटर्न करना, यहाँ तो रिटर्न हुआ ही नहीं है।
जी।
अब देखिए रिसीट क्या होता है, रिसीट होता है बिल को हम रिसीट कहते हैं, ठीक है।
जी।
तो बिल तो इसको उसी टाइम मिल गया होगा, हो सकता है इन एट रीम्स ऑफ पेपर के अंदर ही बिल पड़ा हो, वो उसने निकाल लिया होगा, ठीक है।
जी। बिल्कुल।
तो रिसीट भी मुझे लगता है यहाँ नहीं होगा। परचेज इनवॉइस, यस, इसका यही करेक्ट आंसर है, क्योंकि इनवॉइस मैंने आपको शायद पहले भी बताया था लेक्चर में, या मैं फिर से लिख देता हूँ। इनवॉइस का मतलब होता है रिमाइंडर फॉर पेमेंट, ठीक है, चाहे वो सेल इनवॉइस हो।
सर ये रिसिप्ट तो रिसिप्ट तो परचेज इनवॉइस के बाद ही आता है ना, जब हम पेमेंट करते हैं तो उसी के साथ रिसिप्ट देंगे।
जी जी बताएं। देखें बेसिकली रिसीट यहाँ पे बिल को हम कह रहे हैं, जो गुड रिसीव नोट के बाद जो चीज़ आती है वो इनवॉइस मेरे ख्याल आती है, क्योंकि इनवॉइस ही ऑब्वियसली सप्लायर इंतज़ार भी कर रहा होगा कि दो तीन दिन गुजर गए हैं अभी तक पेमेंट नहीं आई, तो रिमाइंड कर देना चाहिए।
जी। हाँ सर। हाँ सर, तो इनवॉइस के बाद रिसिप्ट आती है सर।
सही है। इसका आंसर एक सेकंड चेक करते हैं, वन सेकंड।
हाँ सर, सी सही है, मतलब आ, सी मतलब सही है परचेज इनवॉइस, और रिसिप्ट लास्ट में आता है या परचेज इनवॉइस से पहले आता है?
अच्छा आंसर सी सही है इसका पीछे?
हाँ ये तो सर सही इसलिए सही है कि तीन दिन के बाद अगर परचेज इनवॉइस आती है, आ, मतलब कोई डॉक्यूमेंट आती है तो वो तो इनवॉइस होगी, मतलब कि हमें पेमेंट कर दे जो चीज़ हमने भेजी है।
जी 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 जी। देखिए मैं मैं आपको लॉजिकली मैं समझाता हूँ।
तो मैं रिसिप्ट का पूछ रहा हूँ।
देखें फॉर एग्जांपल आप कोई चीज़ परचेज करते हैं इंस्टॉलमेंट पे, या फिर फॉर एग्जांपल आपका कोई सुपर स्टोर में दोस्त है, वो ओनर है वहाँ का, ठीक है, और वो कहते हैं इसको कोई बात नहीं उधार पे सामान दे दें, ठीक है, तो आप उधार पे लेके आए थे, आप बहुत खुश होते हैं आपको चीज़ मिल गई है।
जी।
अब आपने उसकी पेमेंट लेट से सात दिन बाद करनी है, अब वो चीज़ आपने लेनी है तो वो काउंटर से तो गुजरेगी ना, पेमेंट उसकी नहीं हो रही अभी, लेकिन काउंटर से तो गुजरेगी, वो स्कैन करेगा, उसमें बीप बचेगी, वो कहेगा वेट करें, कंप्यूटर रिसीट निकालेगा और वो आपको दे देगा, ठीक है।
बिल्कुल।
लेकिन हो सकता है उसमें नीचे लिखा हो कि पेमेंट बाद में करनी है, सही है।
ओके सर।
तो यही चीज़ है कि रिसीट पहले आती है, इनवॉइस जो है वो आखिर में आ जाके आती है, और इनवॉइस के बाद क्या होता है, इनवॉइस के बाद पेमेंट हो जाती है,
जी बिल्कुल। हम्म, ठीक है सर। ओके सर।
सही है। तो इनवॉइस जो है वो फर्स्ट स्टेप पे है, उसके बाद रिसीट हमारे पास आती है, सॉरी रिसीट फर्स्ट स्टेप पे, इनवॉइस इसके बाद आती है।
जी ठीक है। पहले रिसीट है उसके बाद invoice.
Yes yes exactly exactly, ठीक है जी।
Okay clear.
ओके नाइन देखते हैं। What is prime document use to record petty cash transaction in the petty cash book. अब यहाँ पे पूछ रहे हैं कि आपने शायद फर्स्ट लेक्चर में देखा हो, बुक्स ऑफ प्राइम एंट्री मैंने सात तरह की बताई थी। Sales day book, sale return day book, purchase day book, purchase return day book, sales sorry cash book, petty cash book और जर्नल, ये सारी, ठीक है।
ji
तो इसमें ये कह रहे हैं कि पेटी कैश बुक में अमाउंट रिकॉर्ड करने के लिए किस किस पर्ची से हम उसकी अमाउंट्स कॉपी करते हैं, कौन सी ऐसी प्राइम डॉक्यूमेंट है।
जी
प्राइम डॉक्यूमेंट का मतलब कि कौन सी सोर्स डॉक्यूमेंट है, कहाँ से इंफॉर्मेशन लेंगे उसके हम, ठीक है।
जी
तो देखते हैं, इनवॉइस तो मुझे नहीं लगता, इनवॉइस पेटी कैश से रिलेटेड नहीं है, दो अलग अलग बातें हैं, ठीक है।
बिल्कुल।
टिल रिसीट होता है जो आपने देखा होगा, जो क्लोजिंग कर रहे होते हैं बिजनेसेस, तो उनके जो काउंटर होते हैं वो कैश काउंट करने लग जाते हैं फ़ौरन, ठीक है। और उनको कैश काउंट इसलिए करना होता है ताकि वो रिकनसाइल कर सकें कि एक्चुअल जो हमें कैश मिला है वो जो कंप्यूटर शो करे उसके मुताबिक है या नहीं। तो ये भी पेटी कैश से रिलेटेड नहीं है, ठीक है।
जी
अब यहाँ दो वर्ड्स हैं, पेटी कैश आई ओ यू और पेटी कैश वाउचर। जो इसका सही वाला, वैसे तो इसका पूरा चैप्टर है जो हम डिस्कस करेंगे आगे जाके, ठीक है। इसका सही आंसर मुझे डी लग रहा है, क्योंकि पेटी कैश वाउचर एक चीज़ होती है जो सबसे पहले भरा जाता है, उसमें लिखा होता है क्या डिटेल है, क्यों आप निकाल रहे हैं इसमें से पैसे, कितनी अमाउंट है, ठीक है। छोटी अमाउंट होती है, टेन पाउंड्स ट्वेंटी पाउंड्स हो सकती है। आई ओ यू की डिटेल हम आगे जाके पढ़ेंगे, ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, पेटी कैश वाला चैप्टर जब हम आएगा तब इसको हम पढ़ लेंगे, लेकिन इसका ये सही आंसर नहीं है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट है, ठीक है।
ओके
वाउचर पे सब लिखा होता है, डेट क्या है, अमाउंट क्या है, किस लिए हम निकलवाए हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें।
ओके जी बिल्कुल।
ओके, अब इसका लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन टेन, जो डॉक्यूमेंट्स हैं। Which of the following is a source document for financial transactions. Financial transactions के लिए कौन सी सोर्स डॉक्यूमेंट है, ठीक है। तो सोर्स डॉक्यूमेंट होता है जिस पे बेसिकली तमाम तरह की इंफॉर्मेशन हमारे पास लिखी हो, जिस पे अमाउंट भी लिखी हो, जिस पे नाम भी लिखा हो, तमाम एक जैसे एक वो नहीं होता पूरा पैकेज, राइट। तो ये सोर्स डॉक्यूमेंट भी यही होता है।
बी बी जी जी।
एग्जैक्टली इसका सही आंसर बी है, बट वन बाय वन देखते हैं। स्टेटमेंट में हो सकता है कि सिर्फ ये लिखा हो कि इस महीने की सिर्फ कितनी ट्रांजैक्शन है, हो सकता है उसमें सप्लायर का नाम ना लिखा हो, हो सकता है उसमें रीज़न ना लिखा हो, ठीक है, पूरी चीज़ें नहीं उसमें लिख, लिखी हो सकती।
ओके। बिल्कुल।
फिर पेइंग इन स्लिप, यही यही इसका सही आंसर है। पेइंग इन स्लिप होता है बेसिकली डिपॉजिट स्लिप को हम कहते हैं पेइंग इन स्लिप, क्योंकि जब हम बैंक में जाते हैं हम कुछ दे रहे होते हैं चीज़, उसको हम पेइंग इन स्लिप कहते हैं, ठीक है।
डिपॉजिट जी सर।
और इसी पे ही सारी चीज़ें लिखी होती हैं, अमाउंट कितनी है, आपका क्या नाम है, आपका C N I C number क्या है, आपका अकाउंट नंबर क्या है, आप ये क्यों डिपॉजिट कर रहे हैं, किसके अकाउंट में कर रहे हैं, आपके वो क्या लगते हैं, ठीक है, सारी चीज़ें इसमें लिखी होती हैं। डिलीवरी नोट जो है इसमें भी सिर्फ साइन करना होता है, कोई इन्फॉर्मेशन होती नहीं है इसमें। और गुड रिसीव नोट में भी उसी गुड्स की आ, लिखी होती है कि कौन से गुड आपको रिसीव हुए हैं, ठीक है।
जी।
तो बी ऑप्शन इसका यहाँ पे करेक्ट है, ठीक है जी, सही है। तो टेन क्वेश्चन ने कर लिए हैं, रिमेनिंग आप इंशाल्लाह ट्राई कीजिएगा।
ओके।
अभी हम ऐसा करते हैं, छोटी सी ब्रेक लेते हैं दो तीन मिनट की, और उसके बाद फिर हम चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चंस के ऊपर, ठीक है।
ओके।
चलें जी स्टार्ट करते हैं अब Double entry वाले क्वेश्चंस ठीक है? तो बेसिकली आज हमारे सिर्फ Kaplan की हो सकेंगे, क्योंकि ये भी काफ़ी ज़्यादा तादाद है क्वेश्चंस की। बीपीपी कैसे हम करेंगे कि कल स्टार्ट में ये कर लेंगे बीपीपी वाले जो, जो भी जितने भी हैं, और उसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है वो भी हम इंशाल्लाह कल ही स्टार्ट करेंगे, ठीक है? अभी हम डबल एंट्री बुक कीपिंग के स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट वाले।
ओके
सबसे पहले देखते हैं क्वेश्चन सेवनटीन इसके थोड़े ज़्यादा क्वेश्चन हैं तो अच्छी बात भी है कि आपकी डबल एंट्री की प्रैक्टिस अच्छी खासी इसमें हो जाएगी, ठीक है? अब Horace started a business by paying five thousand dollar into a business bank account ठीक है? I hope आपने वो लेक्चर देखा हुआ है और वहाँ से समझा हुआ है तो इसी को ही हम वहीं से ही बेसिकली बात करेंगे सारी। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि एक बंदा है, उसने बिजनेस स्टार्ट किया और by paying five thousand into business bank account मतलब कि यहाँ पे किसी टाइप का कैपिटल इन्वेस्ट हो रहा है राइट कैपिटल की डेफिनेशन मैंने आपको बताई थी। कैपिटल होता है जो भी ओनर अपना कोई भी इन्वेस्टमेंट करता है बिजनेस के अंदर, वो कैश भी हो सकती है, किसी किस्म का एसेट भी हो सकता है शेयर्स हो सकते हैं बॉन्ड हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है?
बिल्कुल।
Anything which can be converted into cash ठीक है? तो what are the accounting entries required to record this तो आपको एक चीज़ तो पता है कि कैपिटल हमेशा जो है वो क्रेडिट होता है इंक्रीज पे तो क्रेडिट यहाँ पे कैपिटल होएगा, ठीक है? और यहाँ पे क्या चीज़ बढ़ रही है? यहाँ पे बैंक अकाउंट बिजनेस का बढ़ रहा है, ठीक है? ये खुद तो वो कैश पे करे, लेकिन बिजनेस बैंक अकाउंट अब नया जाग गया ना, अब वो वजूद में आ गया बिजनेस का बैंक अकाउंट तो इसलिए डेबिट हम क्या करेंगे यहाँ पे बैंक और इसकी अमाउंट क्या होगी?
जी।
फाइव थाउजेंड फाइव थाउजेंड ठीक है?
ओके।
तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन बी यहाँ पे बनेगा, डेबिट बैंक और क्रेडिट कैपिटल, ठीक है? कैपिटल की एंट्री हमेशा क्रेडिट पे ही बनेगी हमेशा। अब एटीन देखते हैं।
जी सर।
Andrea started a taxi business by transferring her car worth five thousand dollars into the business. तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि एक बंदा है, यहाँ पे भी इसने बिजनेस स्टार्ट किया है, लेकिन यहाँ पे उसने पैसा इन्वेस्ट नहीं किया, यहाँ पे वो डायरेक्टली अपनी गाड़ी उसने बेसिकली बिजनेस के अंदर ले आई है, ठीक है? तो इसमें भी बेसिकली है तो वो एसेट ही, कैपिटल तो हमेशा हम क्रेडिट करते हैं क्योंकि बिजनेस में एक नई गाड़ी आ रही है, ठीक है?
जी।
डेबिट हम यहाँ पे क्या करेंगे, डेबिट हम करेंगे कार, क्योंकि बिजनेस की बुक्स में एक नया नॉन करंट एसेट जाग रहा है, ठीक है?
हाँ।
तो इसीलिए जब भी नॉन करंट एसेट बढ़ता है, एसेट जो है, तो हमेशा डेबिट पे एंट्री होती है, सही है? और ये भी पाँच हज़ार है, तो इसकी जो करेक्ट एंट्री है वो बनेगी option C, debit car credit capital with five thousand, ठीक है जी, सही है।
Okay sir.
Okay, अब नाइनटीन देखते हैं ये वाला। So Jones account is shown below, यहाँ पे एक जोन्स का कोई अकाउंट बना हुआ है, ठीक है? What is balance on Jones account at thirty first January, मतलब कि क्लोजिंग बैलेंस हमने बताना है, क्योंकि यहाँ पे महीने की एंड वाली डेट लिखी हुई है, सही है। तो यहाँ पे हो सकता है अकाउंट में कोई चीज़ें गलत साइड पे लिखी हों तो उस वजह से अकाउंट गलत बन गया। अब देखें मुझे कैसे पता चलेगा जोन्स क्या है, किस चीज़ का अकाउंट है, मुझे कंटेंट्स देख के पता चल रहा है। ये आप देखें बैलेंस ब्रॉट फॉरवर्ड, ये तो सही है, सेल्स आ रही हैं, सेल्स आ रही हैं, रिटर्न आउटवर्ड्स आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा ये ख्याल है कि जोन्स हमारा रिसीवेबल है। रिसीवेबल मैंने आपको बताया था डे वन पे कि जिस कस्टमर को हम क्रेडिट पे सेल करते हैं, जो हमारा कस्टमर होता है, वो रिसीवेबल कहलाता है, क्योंकि हमने उससे कैश रिसीव करनी होती है अभी, सही है।
जी। बिल्कुल।
तो मुझे लग रहा है कि जोन्स हमारा रिसीवेबल है, इस तरह आप पिक कर सकते हैं एग्जाम में, बहुत सिंपल है। अब इसका जो फाइनल क्लोजिंग बैलेंस है वो क्या है देख लेते हैं कि सही साइड पे एंट्रीज डली हुई हैं या नहीं। तो सेल्स की आपको एंट्री पता है, आपने पहले भी देखी होगी। डेबिट हम करते हैं रिसीवेबल को क्योंकि हमारा एसेट होता है, और क्रेडिट हम करते हैं सेल को। अभी किसी किस्म के कैश हमें रिसीव नहीं हुआ, ठीक है, तो डेबिट कैश हम नहीं करेंगे, डेबिट रिसीवेबल हम करेंगे। तो इसीलिए आप देख सकते हैं कि सेल बिल्कुल सही डली हुई है, अपने अकाउंट में क्रेडिट पे, रिसीवेबल के अकाउंट में डेबिट पे आ रही है, सही है। फिर इसकी रिटर्न जो है वो अपोजिट साइड पे आ रही है, ये भी सही है, बिल्कुल सही है, ठीक है। उसके अलावा जो बैंक लिखा है ना, बैंक का मतलब है कि ये कस्टमर ने हमें पेमेंट कर दिया, ठीक है, तो कस्टमर का बैंक अकाउंट इसकी वजह से नीचे हुआ होगा। तो ये 800 की पेमेंट हमें मिल गई है, और इस पेमेंट की भी डबल एंट्री क्या होती है ये भी देख लें। हम ये करते हैं डेबिट बैंक, हमारा बैंक डेबिट हो जाएगा और क्रेडिट हो जाएगा रिसीवेबल, रिसीवेबल ख़त्म हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा और बैंक बढ़ जाएगा हमारा, सही है। तो यही इसकी एंट्री होती है, ये भी बिल्कुल सही लिखी है यहाँ पे।
जी सर। जी।
तो इसका मतलब ये जो 900 का क्लोजिंग बैलेंस आ रहा है, ये दोनों अकाउंट्स को बैलेंस करके, ये बिल्कुल सही आ रहा है यहाँ पे, इसमें कोई इशू नहीं है, ठीक है। अब ज़्यादातर स्टूडेंट्स कंफ्यूज कहाँ पे होते हैं कि क्या ये ये देखें आप डेबिट क्रेडिट डेबिट क्रेडिट लिखा हुआ है यहाँ पे, क्या ये बैलेंस डेबिट है, क्या ये बैलेंस क्रेडिट है। अब मैं आपको समझाता हूँ। देखें ये जोन्स का अकाउंट यहाँ जाके क्लोज हो गया। अब आप देख रहे हैं यहाँ से एक नया अकाउंट शुरू हुआ हुआ, यही जोन्स का ही, लेकिन अगले महीने का, ये तो जनवरी का था ना पूरा, ये फरवरी का यहाँ से एक और टी अकाउंट शुरू हो जाएगा, ठीक है।
जी
और वैसे भी अगर देखा जाए तो रिसीवेबल का जो ओपनिंग बैलेंस आता है वो हमेशा डेबिट साइड पे आता है। मतलब कि आपने group one group two items देखी थी ना डे वन वाले लेक्चर में, उसमें एसेट एक्सपेंस और परचेज जो होती है वो डेबिट नेचर की ही होती हैं।
जी जी सर।
क्यों डेबिट नेचर की होती हैं?
जी।
क्योंकि डेबिट पे इंक्रीज करती हैं, राइट। तो यही इसका यहाँ पे मकसद है कि हम यहाँ पे क्रेडिट 900 नहीं लिखेंगे, अमाउंट तो सही होगी लेकिन छोटी सी गलती की वजह से दो नंबर चले जाएंगे, ठीक है।
जी।
तो इसका मतलब इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी है, डेबिट 900, क्योंकि हमेशा याद रखें इस तरह के क्वेश्चन में आपको उसका फाइनल इफेक्ट बताना होता है कि वो फाइनल जाके हिट कहाँ पे करेगा।
जी।
यहाँ पे तो चलें क्रेडिट है, लेकिन वो डेबिट पे नेक्स्ट मंथ आ रहा होगा क्योंकि वो एक एसेट है और एसेट हमेशा डेबिट नेचर का होता है, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका यहाँ पे करेक्ट है।
सर एक्चुअली उन्होंने पूछा है what is the balance on general account at thirty first January.
Ji ji exactly.
तो सर थर्टी फर्स्ट जनवरी पे तो वो क्रेडिट में पड़ा है ना क्लोजिंग बैलेंस।
जी जी, वही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। देखें क्लोजिंग बैलेंस बेशक यहाँ पे क्रेडिट है, लेकिन वो ऑब्वियसली ये तो नहीं पूछ सकता कि फर्स्ट फरवरी पे क्या है।
जी।
क्लोजिंग बैलेंस हमने हमेशा ये बताना होता है, ये एग्जाम टिप भी है जो मैंने आपको बताई है, हमेशा उस ट्रांजैक्शन का फाइनल इफेक्ट बताना होता है, हमेशा उस बैलेंस का फाइनल इफेक्ट।
जी जी।
तो उसका फाइनल इफेक्ट क्या है? डेबिट साइड, क्योंकि रिसीवेबल कभी भी क्रेडिट नहीं होता। यस पेबल्स हो सकता है, लाइबिलिटी हो सकती है, लोन हो सकता है, ठीक है।
हाँ बिल्कुल।
तो रिसीवेबल हमेशा डेबिट नेचर की आइटम है हमारे पास, ठीक है। तो डेबिट नाइन हंड्रेड इसका आंसर है। एक सेकंड मुझे दें, वन वन मिनट। ओके जी, चलें लास्ट फिर टू थ्री क्वेश्चंस और देख लेते हैं, और Double Entry तो आपको पता है साथ साथ चलती रहती है आगे एंड तक चलती रहेगी इंशाल्लाह। ट्वेंटी देखते हैं, ट्वेंटी थ्री तक मैं करूँगा इंशाल्लाह यहाँ पे। Which of the following changes could not occur as a result of an entry in the book keeping records? Which of the following changes could not occur as a result of entry in the book keeping records? मतलब कि कौन सी ऐसी दो चीज़ें जो आपस में मिल नहीं सकती, जुड़ नहीं सकती, सही है। अब यहाँ पे देखें, increase asset and increase liability, ये दोनों तो बिल्कुल हो सकती हैं, ये लाइक विद लाइक कॉम्बिनेशन है, क्योंकि अभी हमने पढ़ा है कि बेसिकली let's say आपने कोई लोन लिया है बैंक से, ठीक है, तो लोन की एंट्री क्या होती है, लाइबिलिटी भी बढ़ती है और एसेट भी बढ़ता है।
जी।
एसेट किस तरह बढ़ता है कि आपका कैश अकाउंट बढ़ जाता है, कैश आपको मिल जाता है, राइट, एग्जैक्टली।
आता है।
तो ऑप्शन ए तो हो सकता है, हमने नॉट बताना है, could not occur, कि कौन सी दो चीज़ें साथ में नहीं चल सकती, ठीक है। Increase asset and increase capital, yes ये भी होता है। हमने अभी अभी पढ़ा है कि कोई गाड़ी आए बिजनेस के अंदर, कोई कैश इन्वेस्ट किया जाए, उससे कैपिटल तो बढ़ता ही बढ़ता है, लेकिन साथ में एसेट भी बढ़ रहा है आपका, गाड़ी बढ़ी है, डेबिट कैश हो रहा है, डेबिट नॉन करंट एसेट हो रहा है, तो ये तो हो सकता है, ठीक है।
जी सर। जी सर।
अब सी देखते हैं, increase capital and increase liability, ठीक है। तो इसमें क्या कह रहे हैं कि लाइबिलिटी भी बढ़ी है और कैपिटल भी बढ़ा है, मतलब कि दोनों एंट्रीज हमारी क्रेडिट हो रही हैं, दोनों एंट्रीज तो क्रेडिट हो ही नहीं सकती, राइट, क्योंकि ये तो डुअलिटी कॉन्सेप्ट को डिनाई करे सीधा सीधा, क्योंकि डुअलिटी कॉन्सेप्ट ये कहता है कि every debit has a equal credit, सही है।
जी सर।
तो ये मुझे लगता है इसका सही आंसर है, ये साथ नहीं चल सकते।
बिल्कुल।
डी एक नज़र देख लेते हैं, increase capital and decrease liability, तो ये हो सकता है क्योंकि इंक्रीज कैपिटल हम क्रेडिट पे करते हैं, डिक्रीज लाइबिलिटी हम किस पे करते हैं, डेबिट पे, तो क्रेडिट डेबिट यहाँ पे इक्वल होंगे, लेकिन यहाँ क्रेडिट क्रेडिट नहीं हो सकता हर केस में, ठीक है? तो सी ऑप्शन ही इसका यहाँ पे राइट ऑप्शन है।
ठीक है।
अब ट्वेंटी वन देखते हैं।
ओके।
Which of the following asset and liability figures could appear in the business statement of financial position? अब ये किस चीज़ का सवाल है? ये अकाउंटिंग इक्वेशन का सवाल है, जिसको आपने पहले भी काफ़ी दफ़ा देखा होगा। एक सेकंड दें।
बिल्कुल।
अच्छा अकाउंटिंग इक्वेशन बेसिकली होती है हमारे पास asset is equal to capital plus liability मतलब कि इसका जो तर्जुमा है वो ये है कि जो भी बिज़नेस के कैपिटल हैं और लाइबिलिटी हैं, वो किससे फाइनेंस हो रहे हैं? एसेट से फाइनेंस हो रहे हैं। ठीक है? मतलब कि कैश ही उसको फाइनेंस बेसिकली एसेट किस चीज़ से फाइनेंस हो रहे हैं? कैपिटल और लाइबिलिटी के मिलाप से। आप इसको इस तरह भी समझ सकते हैं, क्योंकि काफ़ी बिजनेसेस लोन भी लेते हैं और शेयर्स भी इंट्रोड्यूस करते हैं। तो बेसिकली शेयर जो आपने स्टॉक मार्केट का नाम सुना होगा, स्टॉक मार्केट क्या होती है? उसको हम कैपिटल में ट्रीट करते हैं। शेयर कैपिटल, शेयर प्रीमियम, ये एफ़ थ्री में आप जाके पढ़ेंगे इंशाल्लाह आगे। ठीक है? और लाइबिलिटी क्या होती है? लोन लोन से पैसे जनरेट करना। ठीक है? लोगों से इन्वेस्ट करवाना, इन्वेस्टर्स को ट्रैक करना, वो कैपिटल है। सही है? लाइबिलिटी क्या है? लोन्स लेना, बैंक के पास जाना, उधार लेना, जो कि एक ज़्यादा रिस्की ऑप्शन है। ठीक है?
जी।
तो यहाँ पे यहाँ पे ये क्या बात करें कि बिज़नेस हैज़ कैपिटल ऑफ़ दस हज़ार, कैपिटल दिया हुआ है दस हज़ार, ठीक है? लाइबिलिटीज भी दी हुई हैं चार हज़ार की, ठीक है? तो एसेट इससे हमारे निकल आएँगे easily, right? Ten thousand plus four thousand क्या होता है?
फोर्टीन
फोर्टीन थाउज़ेंड एग्जैक्टली। एसेट हमारे आगे चौदह हज़ार, ठीक है? यहाँ पे इसने क्या पूछा है? एसेट और लाइबिलिटी दोनों के फिगर्स बताएँ। तो एसेट तो हमारे निकल चुके हैं चौदह हज़ार, ठीक है? और लाइबिलिटीज तो वही रहेंगी चार हज़ार, ठीक है? तो इसका जो ऑप्शन डी है वो यहाँ पे करेक्ट है, assets fourteen thousand, liability four thousand,
और जी सर।
ठीक है जी, सही है। अब ट्वेंटी टू देखते हैं। What is the double entry to record receipt of cash from an account receivable? तो ये तो बहुत सिंपल सी एंट्री है। जब अकाउंट रिसीवेबल बनता है तब क्या एंट्री होती है? Debit receivable, credit sales, right. अब जब कैश मिल जाता है हमें, जब कुछ टाइम गुजरने के बाद कैश हमें मिलता है, तो हम कैश को बढ़ा देते हैं, डेबिट कैश कर देते हैं, और रिसीवेबल बना हुआ तो उसको हम ख़त्म कर देंगे, क्योंकि अब वो it's not a asset any more, ठीक है, हम उसको एसेट को ख़त्म कर देंगे।
कम ओके। जी।
तो क्रेडिट रिसीवेबल डेबिट कैश, ये इसकी एंट्री है, ठीक है। तो ये आई थिंक बनेगी ऑप्शन डी यहाँ पे, ठीक है जी, सही है। तो इसके हमने क्वेश्चंस काफ़ी देख लिए हैं।
जी।
शुरू वाले जो चैप्टर वो था सेल्स सॉरी डॉक्यूमेंटेशन वाला, परचेज सेल्स साइकिल दोनों वाला, उसके भी हमने देख लिए हैं।
जी।
बीपीपी किट के मोस्ट प्रॉब्लम हम कल से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। और इसके रिमेनिंग क्वेश्चंस आप काइंडली कीजिएगा, जो ऊपर वाले भी हैं इस वाले के भी हैं, कल इंशाल्लाह आप ट्राई कीजिएगा। जो भी इशू उसमें आता है मुझे बताइएगा, मैं इंशाल्लाह क्लियर कर दूंगा, ठीक है, सही है।
ओके।
तो अभी तक आपको चीज़ें क्लियर हैं, कोई इशू तो नहीं है?
ठीक है।
Everything is clear?
No sir, clear sir.
Okay, ठीक है, सही है। तो कल से फिर कंटिन्यू करते हैं सेम टाइम पे टेन ओ क्लॉक, और अगला टॉपिक अपना कंटिन्यू करेंगे, ठीक है जी, सही है।
Okay.
ओके जी, थैंक यू, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।
Okay, अल्लाह हाफिज़।